Ajmera Tech की तरफ से आप सभी दोस्तों को नमस्कार। कंप्यूटर में जैसे जैसे काम करते हैं वैसे वैसे सीपीयू एंड जीपीयू का टेम्परेचर हाई होता रहता है और जैसे जैसे कंप्यूटर में लोड कम हो जाता है तो टेम्परेचर कम हो जाता है, या फिर हम गेम खेलते हैं तब भी इसका जीपीयू एंड सीपीयू का टेम्परेचर हाई हो जाता है या लो हो जाता है। उस इसे हम कैसे चेक करें कि अपने सीपीयू एंड जीपीयू का टेम्परेचर कितना हाई हो रहा है, कितना हाई होता रहे, के बारे में इस वीडियो में तीन सॉफ्टवेयर के बारे में बात करेंगे, जिसमें CPU and GPU and computer के अदर पार्ट का भी टेम्परेचर चेक कैसे करते हैं के बताएंगे। चलते हैं स्क्रीन की ओर।
पहला सॉफ्टवेयर है कोर टेम्प, तो आपको गूगल पर जाकर टाइप करना है। आपको सबसे पहले गूगल पर जाकर कोर टेम्प टाइप करके सर्च करना है। सर्च बॉक्स में इस वाले लिंक पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। मेरे पास पहले से डाउनलोड है, इस वजह से ये इसे दिखा रहा है, मैं फिर भी डाउनलोड करके बता देता हूँ। क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है और ओपन कर लेना है। नेक्स्ट करके इसे इंस्टॉल कर लेना है। सामने ये सॉफ्टवेयर खुल गया है। अगर आपको सीपीयू का TEMPERATURE चेक करना हो तो आप इस लिस्ट में आकर देख सकते हैं कि अपना सीपीयू कितना गर्म हो रहा है। मेरे पास itel core i five triple four zero model है और इसकी डिटेल बता रहा है। इसमें आप देख सकते हैं कि कितना पावर कंजक्शन हो रहा है, मैक्सिमम कितना लोड ले रहा है। आई फाइव में चार कोर होते हैं, इस वजह से इसमें चारों कोरों के बारे में बताया गया है। आप बारी बारी अपना लोड चेक कर सकते हैं। अब चलते हैं दूसरे सॉफ्टवेयर की ओर। दोबारा आपको गूगल पर जाकर दूसरा सॉफ्टवेयर है ओपन हार्डवेयर मॉनिटर पर क्लिक करके सर्च कर लेना है। ऊपर वाले लिंक पर क्लिक कर देना है। डाउनलोड के ऑप्शन पर जाकर इसे डाउनलोड कर लेना है, ओपन कर लेना है। फाइल को आपको डेस्कटॉप पर एक्सट्रैक्ट कर लेना है, ओके कर देना है। डेस्कटॉप पर चलते हैं। फाइल को डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। के बाद आपके सामने ऐसी स्क्रीन आ जाएगी। इसमें आप देख सकते हैं कि कंप्यूटर में जो जो पार्ट लगे हुए हैं उसमें जीपीयू एंड सीपीयू सभी का TEMPERATURE चेक कर सकते हैं आप। इसमें ऊपर डिटेल दी हुई है, नीचे आप TEMPERATURE चेक कर सकते हैं। सीपीयू वन कोर का टेम्परेचर इतना है, मिनिमम इतना है, मैक्सिमम इतना है। ऐसे ही सीपीयू कोर टू थ्री फोर का टेम्परेचर आप देख सकते हैं। नीचे चलते हैं तो एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड है जो इसमें जीपीयू का नीचे टेम्परेचर दिया हुआ है, पैंतालीस सेंटीग्रेड दिखा रहा है। अपने जीपीयू कितना लोड ले रहा है उसी के बारे में भी डिटेल दी हुई है, आप देख सकते हैं। ऐसे ही अपनी हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क एसएसडी वाली है, उसका टेम्परेचर बताया हुआ है। दूसरी हार्ड डिस्क है उसका टेम्परेचर दिखाया हुआ है। आप सभी पार्ट का टेम्परेचर इसे चेक कर सकते हैं। चलते हैं तीसरे सॉफ्टवेयर की ओर। तीसरा सॉफ्टवेयर है एम एस I after burner. इसे गूगल पर जाकर टाइप करके सर्च कर लेना है।
M S I after burner आ रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने जो डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है उसी पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेना है। इसे ओपन कर लेना है, ओके कर देना है, नेक्स्ट कर देना है, सेलेक्ट पर क्लिक करके नेक्स्ट कर देना है, फिर नेक्स्ट कर देना है। ये इंस्टॉल होने में कुछ टाइम लेगा। दोबारा इसे नेक्स्ट करके इंस्टॉल कर लें। इसमें दो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होते हैं। फिनिश फिनिश। ये इंस्टॉल होने के बाद इसे ओपन हो जाएगा। हम डेस्कटॉप पर चलते हैं। अब डेस्कटॉप पर जाएंगे तो ऐसा आइकन आ जाएगा, इसको आप डबल क्लिक करते हैं तो ये ओपन हो जाएगा। ऐसी स्क्रीन आ गई। इसके बारे में कुछ जानकारी बता देता हूँ। इस सॉफ्टवेयर के बारे में जान लेते हैं कि ये सॉफ्टवेयर गेमिंग वालों के लिए है। जब आप गेम खेलते हैं कैसे पता करें कि हमारे सीपीयू एंड जीपीयू या मॉनिटर कितना गर्म हो रहा है, कितना हाई हो रहा है। कुछ सेटिंग कर लेते हैं। सेटिंग पर जाएंगे और मॉनिटरिंग वाले पर क्लिक करेंगे। आपके सामने जो जो अपने को TEMPERATURE चेक करना होता है कि यहाँ डिटेल दी हुई है। ऊपर जीपीयू का TEMPERATURE चेक करना हो को जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ सो पर टिक मार्क करने से यहाँ ओएसडी लिखा हुआ आ जाएगा। जैसे आप जिस जिस पार्ट का TEMPERATURE चेक करना चाहते हैं सो इन ऑन डिस्प्ले पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ ऑप्शन पर टिक मार्क लगा रहा हूँ। जैसे ही मैं नीचे चलता हूँ, सीपीयू फर्स्ट का TEMPERATURE चेक करना है तो इस पर क्लिक कर देता हूँ। सेकंड पर भी क्लिक कर देता हूँ, थर्ड पर भी क्लिक कर देता हूँ, फोर्थ पर भी क्लिक कर देता हूँ। ऐसे ही इस पर क्लिक करके इसका टिक कर देते हैं और अप्लाई कर देते हैं, ओके कर देते हैं। किसी भी एक गेम को ओपन करके देखेंगे तो ये टेम्परेचर।